आप दिन का 2000 से 25,000 तक कमा सकते हो कुछ side hustle वाले आइडियास पर काम करके। चले जानते हैं कौन से हैं वो आइडियास इस वीडियो मेरे। हेलो, मेरा नाम है मेधा और आप देखना शुरू कर चुके हैं जोश्मली। तो आज हम आपको तीन ऐसी side hustle आइडियास के बारे में बताने वाले हैं जिन पर काम करके आप हर दिन decent amount कमा सकते हैं। अब जैसे ही side hustle आइडियास हैं और कोई passive income आइडिया नहीं है तो आपको ये काम करने में अपने रोज की 3-4 घंटे तो देने ही पड़ेंगे। अब सबसे पहला जो side hustle आइडिया है वो है एकदम free मतलब इसमें कोई registration charges नहीं है और इसमें आपको certificate भी free में provide करवाया जाता है। तो आइडिया है notion certified consultant बनने का अभी notion क्या है तो notion एक project management software है जहां आप एक customized work space बना सकते हो। तो अगर आपको notion अच्छे से use करना आ जाता है तो आप छोटे छोटे businesses को approach कर सकते हैं। Upwork और Fiverr most trusted websites हैं worldwide अगर बात आती है freelance काम करने की। Indian notion consultants एक घंटे का 30 से 80 डॉलर तक earn कर रहे हैं जो कि इंडियन रुपीज में 2300 से 3300 बनता है। अगर आप अभी नए हैं तो आप notion को एकदम मुफ्त में इस्तिमाल कर सकते हैं। आप notion का इस्तिमाल करना YouTube से भी सीख सकते हैं। जब आप notion के बारे में थोड़ा सीख जाएं तो आप notion की website पर जाके certified consultant बन सकते हैं वो भी एकदम मुफ्त। अब बढ़ते हैं आगे। जो हमारा अगला side hustle idea है उसमें आप 25,000 तक कमा सकते हैं वो भी सिर्फ एक घंटे में। एक website है respondents.io इस website पर Microsoft, IBM जैसी बड़ी-बड़ी companies अपने research और surveys कंड़क्ट करवाती हैं। और surveys कुछ ऐसे नहीं होते कि आपको बस जाना है और form फिल करना है, बल्गी इसमें company आप लोगों से कुछ सवाल पूछती हैं, आपके विचात जाने की कोशिश करती हैं, face-to-face interview होते हैं। इस पूरे process में participate करने में आपको पैसे दिये जाते हैं। तो basically respondents.io एक platform है जहां researchers को respondents यानि आप लोगों से जोड़ा जाता है। इसमें पैसे आपको अपनी profile के हिसाब से दिये जाते हैं। जैसे इस site पर Silicon Valley based एक company है जो research के लिए ऐसे लोगों को डूल रही है जो automotive sector में interest रखते हैं। और automobiles की बहुत खरीदारी करते हैं। ये company इस काम के 130 डॉलर दे रही है। इसमें आपको अपने 40 मिनट देने होंगे और बदले में आप 130 डॉलर या कही approximately 10,000 रुपे कमा पाएंगे। दूशरी एक company है जो ऐसे लोगों को research करने के लिए ढून रही है जो किसी travel management software में काम करते हैं। इसमें आपसे कुछ simple से सवाल पूछे जाएंगे। 90 मिनट की ये research होगी और इसके बदले आपको 450 डॉलर यानि कि approximately 37,000 रुपे दिये जाएंगे। अब बढ़ते हैं अगले idea की तरफ अब इस side hustle में आपको थोड़ी research और creativity की जरुरत पड़ेगी। पर ये काम भी आप अराम से घर बैठे बैठे कर सकते हैं। इसमें आप on an average 14,000 रुपे पर month कमा सकते हैं। You can become a freelance content writer. अब जिस तरह से इंडिया में online consumption इतना बढ़ गया है। हर कोई सब कुछ online ही देखना पसंद करता है। अब जिस तरह से videos की demand इतनी बढ़ती जा रही है वैसे ही content writers की demand भी उतनी ही तेजी से बढ़ रही है। तो आप एक अच्छी content writer बन सकते हैं और उस से पैसे कमा सकते हैं। आप 800-6,000 रुपे तक script लिख के कमा सकते हैं। अब कितना पैसा मिलेगा वो आपकी skills और experience पर भी depend करता है। आप किसी भी भाषा में content writer बन सकते हो। आप हिंदी, इंगलेश, उर्दू, तमिल, तेल्गू, आदी जिस भी भाषा में comfortable हो उसमें आप script लिखना शुरू कर सकते हैं। Credible content नामक एक website के मताबग content writers एक script का 400-1200 तक कमा सकते हैं। आप freelance content writer बनने की शुरुआत Fiverr और Upwork से भी कर सकते हैं। आपको सिर्फ इन freelance काम दिलवाने वाली website जैसे Fiverr या Upwork पर login करना होगा, अपनी profile बनानी होगी, portfolio को update कीजे और बस फिर clients ढूणने शुरू कर दीजे। तो अगर आप सोच रहे हैं कोई side hustle करने का और थोड़ी extra income कमाने का तो आप इन बताए गए ideas पर काम कर सकते हैं। अगर आप इन दिये गए ideas से कुछ अलग कर रहे हैं और अच्छा खासा पैसा कमा रहे हैं तो वो भी हमें comment section में बताईएगा। आप से मिलती हूँ अगली वीडियो में and thanks for watching!